Hello friends, I hope आप सभी अच्छे होंगे और सेफ भी होंगे So आज हम जा रहे हैं राइट टाइक रोड जो कि बुर्ला में है इसे आप जीरो पॉइंट भी बोल सकते हैं और ये रोड आपको डिरेक्ली ले जाएगी देवरिकर्ड वाइड लाफ सेंचुरी की और So हमारे previous वीडियो में हमने अपनी जर्नी स्टार्ट की थी राउगला से और पानी पाच वाटरफॉल तक आये थे जो की डाइक रोड के स्टार्टिंग में ही है और ये वीडियो उसी की कंटिनियोशन ही है अगर आपने मेरा previous वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में लिंक आ जाएगा दू चेक आउट देखा वीडियो So अगर आप नए है इस चैनल में देन लाइक और सब्सक्राइब आओ चैनल ट्रावल एंद फूद ओविचियल And if you are already a member of this family देन लाइक और शेर देखा वीडियो कि अप्राव प्रावल एंद देखा वीडियो जाएब घड़ जाएब देखा वीडियो The stretch of this dike road is 11 km long और इसके राइट में है इस हुज महानदी रिवर अगर आप यहां आने की प्लाइनिंग कर रहे हैं तो definitely time लेके ही आये so that you can enjoy the sunset view of this beautiful place थार्प्स हो अ कर दो प्राइल भी बड़ से फिर्व टो बोग प्राइब करते हैं रहाँ कि अज़ में आपको बीज़ बोगे हैं पुर्भ पुर्ण दोग अली अज़ और गली अज़ रहाँ अज़ बोगे भी नगाँ लेफ्ट में जो रोड जा रही है यह आपको बर्गड की और ले जाएगी और इसे बर्गड मेन कैनल कहा जाता है जो मेनली इरिगेशन परपस के लिए ही बनाया गया है और यहां से देवरिगड सेंचुरी की गेट सिर्फ दो किलोमेटर से बनाया गया है यहां आप फैमिली के साथ आके कॉटेजिस में स्टेक कर सकते हैं और यहां के जंगल सफारी का भी मजा ले सकते हैं कर दो आके जंगल सकते हैं कर देन में आके जंगल आके से हुआते हैं केर दो आके जंगल झाल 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 झाल